प्रेंट्स मैं नोरुत्राम लोरोली और आप देख रहे हमारी यूटूब चेनल मेटकाइट पिपुल्स वोईस को दरहसल आपको बता है कि मैं दलीत अच्चारों की घटा हैं वो लगातार उठाता रहता हूं और खास्त कर उन घटनाओं को मैंने पिसले 3-4 दिनों के अंद अबर है राजस्तान, मारवार, चितोड, परताब गड जैसे अमेरबार में जैसे ये इन इलाकों के अंदर आधिवासी इलाकों के अंदर है वो ऐसी एश्टी के लोगों को है वो घोड़ी पर नहीं बेटने दिया जाता है इनके अंदर जाती वाद और सामंत वाद का इतन और मामला हमारे सामने आया है इस मामले के नुसार राजस्तान के चितोड गड जहां वो चितोड गड जहां पर मीरा भाई के नांसों से जाना जाता है उस चितोड गड के अंदर है दली तत्याचार का मामला सामने आया है आपको बता दे की चितोड गड के लक्स भी पूरा के दो दिन वो लड़की की बिंदोरी निकाल रहे थे जियां लड़की की बिंदोरी निकाल रहे थे और बिंदोरी के अंदर है वो दबंग जाती जो होती है अपने आपको जो समस्त हैं उनके लोगों ने पत्थर और मिठाईयां बगाई जो बंडाल में बनाई थी उसकी तर आक्मिक्ती है वो दर्ज करूदी गई है लेकिन सबसे बड़ी सवाल यही कि आकिर कब तक जुलम सहते रहेंगे जी हाँ आपको बता दे कि लड़की के पिता नत्थूलाल ने रिपोर्ट दर्ज करवाई है कि लड़की के बिंदोरी निकालने पर दबंगों ने उनके उपर म मारपीट के दोरान उनके बेटे रमेश और सिवपाल बतलब लड़की के भाई रमेश और सिवपाल के साथ बूरी तरीके से मारपीट की गई है जिनके साथ मारपीट से पूरी उनके सरीर पे जगए जगए जखम आये और इसका इलाज है वो चितोर गड़के राज के चाल लेकिन सबसे बड़ा सवाल यही बढ़ता है कि आखिर इस परकार की घटनाएं कब तक जहां हम बात करते पाकिस्तान और भारत की वहां पर सबसे बड़ा सवाल यही आता है कि आखिर यह जात यह आतंगवाद किस दिन और कब खतम होगा आपको बताते कि दलीतों के उपर पंद्रा मिनट बाद एक एक्ट्रो सिटी एक्ट की है वो एक से दो एफायर दर्ज होती है उस भारत के अंदर पुलवामा की घटना पर इतना जुल्म क्यों उन्होंने का आगे से प्रेम से आगे बढ़ाना चाहिए अगर दलीत अत्याचार सहने की सकता किसी से बेंगनी तो वो दलीतों से सीखने चाहिए इस परकार का ट्वीट की भी किया था लेकिन सचाई है आगडों के मताबिक ये सच है कि दलीतों के उपर हर पंद्रा मिनट के उपर एक एक एक्ट्रो सिटी एक्ट है वो मुक्दमा दर्ज हो जाते हैं अधिकांस मामले आपको बतादे कि राजस्तान उत्रपदेश जैसे कहीं लागों के अंदर अधिकांस मामले के अंदर है वो एफाइ आर भी दर्ज नहीं होते हैं आपको बता दे कि लोगों को गाउं से जाकर एफाइ आर भी दर्ज नहीं करवाने दे जाती हैं ये सरकारी यहाँ करें जिसके इनुचार 15 मिन साधी में बंदोरी निकाल रहे थे, बंदोरी निकालते वक्त, दबंगों ने उनके उपर कहर बरफाते हुए, पूरी तरीके से उनकी मिठाई जो बनाई वी थी, उसको सत्यानास कर दिया, साथ ही जो लड़की के भाई थे, उनके उपर उनको मारपीट की गई, उनके दो भा कार की किसी भी वेक्टी को गिरपतार नहीं किया गया है, पंदरा से 20 लोगों के खिलाब है, गाव के ही 20 लोगों के खिलाब, यह मुगदमा दर्ज करवाया गया है, और इस मामले के अंदर पुलिस क्या करवाई, एक्शन लेती है, क्या नहीं लेती है, तो आने वाला बक् आप हमारे चेनल Ambedcat People's Voice को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन भी दबाईए और पाईए हर वीडियो के नोटेपी के साथ